स्कूल व्याख्याता परीक्षा 2014 का हल प्रश्न पत्र, शैक्षिक प्रबंध education management, शिक्षा शास्त्र से जुड़े महत्वपूर्ण प्रश्न आज हम डिस्कस करेंगे। पहला हमारा प्रश्न है N U E P A मुख्य रूप से संबंधित है। ए हमारा ऑप्शन है शैक्षिक पर्यवेक्षण, बी है शैक्षिक संगठन, सी है शैक्षिक योजना और डी है शैक्षिक मूल्यांकन। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर होगा वो होगा शैक्षिक योजना। उसके बाद है यशपाल समिति रिपोर्ट उन्नीस सौ तिरानवे का विषय है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, शिक्षक शिक्षा में आईसीटी, बिना बोझ के सीखना, प्रसारण के माध्यम से सीखना और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यशपाल समिति रिपोर्ट जो कि उन्नीस सौ तिरानवे थी, उसका विषय था बिना बोझ के सीखना, यानी बच्चों को बिना किसी प्रेशर के स्वतंत्र वातावरण में सिखाया जाए। उसके बाद है विद्यालय परिसर की अवधारणा सर्वप्रथम कहाँ क्रियान्वित हुई? उत्तर प्रदेश, बी है मध्य प्रदेश, सी ऑप्शन है बिहार और डी ऑप्शन है राजस्थान। तो इसका सही आंसर है उत्तर प्रदेश। उसके बाद है डी आई एस ई का पूर्ण रूप है, यानी कि फुल फॉर्म है। तो इसका है district information system of education, जिसे हम डाइस बोलते हैं। उसके बाद स्कूल प्रबंध समिति के सदस्य होते हैं एक को छोड़कर। स्कूल में पढ़ने वाले शिक्षक, छात्र छात्राओं के माता पिता, अभिभावक, कार्यरत शिक्षक, शिक्षा मंत्री और स्थानीय प्राधिकारी के अन्य सभी निर्वाचित सदस्य जो उस गांव या वार्ड में जहां स्कूल स्थित है। मैं आपको बताया था, देखिए इसमें हमारा आंसर है शिक्षा मंत्री। ये प्रश्न बहुत बार एग्जामों में आ चुका है और लगातार रिपीट होता है, क्योंकि देखिए शिक्षा मंत्री इसका सदस्य नहीं हो सकता है। इसका राइट आंसर आएगा शिक्षा मंत्री। और जो भी अभिभावक है, जैसे माता पिता जो अभिभावक है बच्चों के, वो इसके हो सकते हैं। गांव वार्ड पंच के जो सरपंच है, पंच है या निर्वाचित सदस्य है वो हो सकते हैं। स्कूल के शिक्षक हो सकते हैं, निर्वाचित व्यक्ति जो है स्थानीय प्राधिकारी वार्ड से वो भी हो सकते हैं। उसके बाद निम्नलिखित में से किसने पहले बुनियादी शिक्षा का प्रचार प्रतिपादित किया था? ए है डॉक्टर जाकिर हुसैन, बी हमारा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सी है महात्मा गांधी और डी है रविंद्रनाथ टैगोर। तो बुनियादी शिक्षा बेसिक एजुकेशन जो है महात्मा गांधी ने प्रतिपादित की थी। अगला हमारा है सर्व शिक्षा अभियान एक व्यापक कार्यक्रम के तहत प्राप्त करना चाहता है। सर्व शिक्षा अभियान सभी के लिए सार्वभौमिक शिक्षा, यानी कि शिक्षा सभी के लिए हो और सभी को समान रूप से प्राप्त हो बिना किसी भेदभाव के। तो यहाँ हमारा इसका आंसर है सभी के लिए सार्वभौमिक शिक्षा।
अगला देखिए, चलते हैं हम। एस एस ए सर्व शिक्षा अभियान शुरू किया गया था। तो यहाँ पर देखिए इसका ऑप्शन का राइट आंसर है 2001 में सर्व शिक्षा अभियान एस एस ए शुरू किया गया था, इसका आंसर है बी। अगला है, संयुक्त राष्ट्र ने उन्नीस सौ छियासी में भारत स्काउट एंड गाइड्स को इस मानद रूप में चयनित किया। तो यहाँ पर आएगा देखिए शांति दूत। अगला हमारा है सैनिक स्कूल चित्तौड़गढ़ स्थापित किया गया। तो सैनिक स्कूल चित्तौड़गढ़ स्थापित किया गया सात अगस्त उन्नीस सौ इकसठ को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से संबंधित वाक्य पढ़े। देखिए कस्तूरबा गांधी गांधी बालिका विद्यालय आवासीय विद्यालय है। S C, S T, O B C और अल्पसंख्यक समुदाय के लिए पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण है। यह गैर आवासीय विद्यालय है, कोई जातीय समुदाय का आरक्षण नहीं है, माध्यमिक स्तर के विद्यालय है और उच्च प्राथमिक स्तर के विद्यालय है। तो इसका आंसर है ए, बी और एफ, यानी कि तीन कथन ये सही हैं। मैं आपको बताता हूँ कैसे। देखिए आवासीय विद्यालय है ये, उसके बाद यहाँ पर है इसमें आरक्षण है S C, S T, O B C और अल्पसंख्यक समुदाय के लिए, और लास्ट ऑप्शन है उच्च प्राथमिक स्तर, यानी कि उच्च प्राथमिक स्तर का विद्यालय है। तो यहाँ पर देखिए माध्यमिक स्तर का विद्यालय ये गलत हो गया, आरक्षण सरकार के नियमानुसार है जो, इसलिए ये आरक्षण नहीं है, ये बात भी गलत हो गई। और गैर आवासीय विद्यालय नहीं है, आवासीय विद्यालय, तो ये बात सही हो गई, तो ए, बी और एफ। उसके बाद निःशुल्क शिक्षा एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम कब अधिनियमित किया गया, या किसके द्वारा अधिनियमित किया गया? देखिए निःशुल्क शिक्षा एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम भारत की संसद द्वारा अधिनियमित किया गया। उसके बाद हमारा है शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 में एक अध्यापक के लिए न्यूनतम कार्य घंटे प्रति सप्ताह के लिए कितने हैं? तो प्रति सप्ताह के लिए 45 घंटे जो है इस अधिनियम के अंतर्गत निर्धारित हैं। उसके बाद है शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 में विद्यालय प्रबंध समिति में भर्ती विद्यालय विद्यार्थियों के माता-पिता या अभिभावकों की न्यूनतम सदस्य संख्या प्रतिशत में निर्दिष्ट है। तो यहाँ पर आएगा पचहत्तर प्रतिशत। विद्यालय प्रबंध समिति में विद्यार्थियों के माता-पिता या अभिभावकों की न्यूनतम सदस्य संख्या प्रतिशत में प्रतिष्ठा यानी पचहत्तर प्रतिशत होनी चाहिए। तो आज दोस्तों हमने ये education management RPSC first grade के लिए जो है महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। देखिए rpsc first grade के अंदर जो फर्स्ट पेपर है हमारा, वहाँ पर शिक्षा मनोविज्ञान और शिक्षा शास्त्र हम कह लीजिए, या आप कहें तो शैक्षिक प्रबंध, यानी कि स्कूल के मैनेजमेंट से रिलेटेड जितने भी एस्पेक्ट हैं, एजुकेशन के मैनेजमेंट से लेकर जितने एस्पेक्ट हैं, उसके बारे में चर्चा की है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।